बच्चों, मुझे बड़े दुक के साथ कहना पढ़ रहा है कि अब ये स्कूल बंद हो रहा है। इस जमीन के मालिक ने स्कूल बंद करके यहाँ होटेल बनवाने का फैसला किया है। और एक बड़े बिल्डर को उसकी पर्मिशन भी दे दी है। तुम सब किसी और स्कूल में अपना एड्मिशन करवा लो। सर ये कैसे हो सकता है। आपकी पर्मिशन के बिना इस स्कूल की बिल्डिंग में होटल कैसे बन सकता है। आपने वो पेपर साइन क्यों किये। मैं स्कूल का मालिक नहीं हूँ, सिर्फ प्रिंसिपल हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता। प्रिंसिपल सर प्लीज ऐसा मत करिये। इतने सारे बच्चे कहां एड्मिशन लेंगे। क्या नाम है तुहरा, काउंसी क्लास में हो। तुम्हें एक बात समझ में नहीं आती कि मैं इस जमीन का मालिक नहीं हूँ और मैं कुछ नहीं कर सकता। ये फाइनल डिसीजन है स्कूल की जमीन के मालिक का, समझे। सर, सर एक मिनट सुनिये तो, सर मेरी बात का जबाब दीजे। आप ऐसे कैसे जा सकते हैं। सर, प्रिंसिपल सर तो एक बदल गए है, वो मुझे पहचाने तक नहीं। वी, हम चुप नहीं रह सकते, हमें कुछ न कुछ करना ही होगा। जिन्डु अगर हम उस बिल्डर को डरा के भगा दे तो ये स्कूल नहीं टूटेगा। ओके, चलो हम भूद बनके उसे डराते हैं। में आए कम इन सा। यास कम इन। कौन हो तुम और क्या चाहिए। मैं उस स्कूल में रहता हूँ जिससे आप तुडवा रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि उसे तोड़के होटल मत बनाईए। तुम उसमें रहते हो, ये कैसे हो सकता है, उसमें तो होस्टल नहीं है। मैं तो उसमें सो साल से रह रहा हूँ। मैं उस्कूल का बूध हूँ। फर्स्टूडेंट अफ डाट श्कूल। तुम बूध हो। बड़ी खुशी हुई तुमसे मिलके। क्या प्योगे ठंधा गरम मैं मजाप नहीं कर रहा आपको यकिन नहीं हो रहा तो देखिये मैं च्या क्या कर सकता हूँ मैं तुम्हे खा जाओंगा मैं तुम्हे खा जाओंगा वाँ वाँ क्या जादू है कैसे किया मुझे भी सिखाओ प्लीज प्लीज तुम जितना पैसा मांगोगे मैं दूँगा सिखाओ मैं भूत हूँ मैं किसी को ट्रेनिंग नहीं देता मांजाओ मेरी बात स्कूल मत तोड़ना वरना प्लीज प्लीज मुझे भी ऐसा जादू सिखाओ ना प्लीज तुम जो मांगोगे मैं दूँगा तुम मुझे बच्चा समझ के मुझसे नहीं डर रहो ना मेरे और दोस्त आएंगे और तुम्हारी अच्छी ख़वर लेंगे जिन्टू जिन्टू क्या इशारा कर रहे हो जिवार के पास जाना है लेकिन